हेलो बच्चों, आज हम बात integration की करने जा रहे हैं, कर भी रहे थे, और इसमें NCERT की क्लास ट्वेल्थ की एक्सरसाइज 7.4 की बात कर रहे हैं। इसमें जो फार्मूला अप्लाई होंगे वो फार्मूले हम ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुके हैं, जिनका वीडियो इसके पहले पड़ा हुआ है, डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा उसको, या फार्मूले याद कर लीजिए बुक से, हम ये नहीं कह रहे वीडियो देख लीजिएगा, फार्मूले याद कर लीजिएगा। जैसा कि मेथड होता है कि भाई इंटीग्रेबल करना पड़ेगा फंक्शन को, स्टैंडर्ड फार्मूला बनाना पड़ेगा, उसके लिए कुछ एजम्पशंस होंगे, उन एजम्पशन को अपने आप जब फार्मूले याद हो जाएंगे तो एजम्पशन अपने आप समझ में आ जाते हैं। ठीक है, तो हम डायरेक्ट क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखिए क्या कह रहा है, I is equal to integral three x square upon x to power six plus one d x. देखिए अब आप कहेंगे टी मान लें इस पूरे को, मान लो पूरे को टी मानोगे तो एक्स पावर यहां पर फाइव आएगी ना, और फाइव हमको मालूम नहीं है, तो इसलिए यहां टी पूरे को नहीं मान सकते। हाँ, एक चीज देख सकते हैं आप, अगर इसको हम माने एक्स क्यूब का स्क्वायर, क्योंकि एक्स क्यूब का डिफ्रेंसिएशन होता है थ्री एक्स स्क्वायर जो कि दिया हुआ है। देखिए थ्री से कोई मतलब नहीं है, एक्स स्क्वायर होना चाहिए। तो अब आपको दिख रहा है कि मैं एक्स क्यूब को टी मानता हूं, तो मान लीजिए let x cube is equal to t, जिसको डिफ्रेंशिएट करो three x square d x is equal to d t. आपका न्यूमरेटर क्या लिखा है, three x square d x ही लिखा हुआ है, रख दो। So I is equal to ऊपर हो गया डी टी, नीचे हो गया t square plus one. Confuse मत होइएगा, क्योंकि वन प्लस एक्स स्क्वायर हो चाहे एक्स स्क्वायर प्लस वन हो, वन प्लस के केस में कोई फर्क नहीं पड़ता। और ये टेन इनवर्स टी का इंटीग्रल होता है, प्लस सी, टी का मान रख दो तो टेन इनवर्स ये हो गया एक्स क्यूब प्लस सी, तो ये आपका इसका इंटीग्रल लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेकेंड क्वेश्चन देखिए। सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है कि one upon under root one plus x square, I is equal to integral one upon under root one plus four x square. अब आप कहेंगे रूट में मेरे पास formula under root one plus x square होता, हाँ ए स्क्वायर होता, ए यहां पर वन लिखा हुआ है, तो यहां पर एक्स स्क्वायर होना चाहिए। और एक्स स्क्वायर किस चीज का स्क्वायर लिखा है, टू एक्स का स्क्वायर लिखा हुआ है, यानी एक्स की जगह लिखा हुआ है ये वन प्लस टू एक्स का स्क्वायर।
और बताया गया है कि x की जगह कुछ भी लिखा हो उसको t मानेंगे, शर्त यह है कि उसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। तो मैंने टू एक्स को t मान लिया, let two x is equal to t, तो two d x is equal to d t, तो डी एक्स की वैल्यू क्या आएगी, डी टी बाई टू, रख दे यहां पर। So I is equal to ऊपर वन बाई टू बाहर ये डी टी हो गया, नीचे under root one plus t square. जरा फार्मूला देखिए क्या होता है, उस फार्मूले को अप्लाई करिए। फार्मूला होता है under root one upon under root a square plus x square. फार्मूले आपको याद होने चाहिए, as integral one upon under root a square plus x square का इंटीग्रल क्या होता है, log x plus under root a square plus x square, ये फॉर्मूला होता है। प्लस ये बार बार नहीं लिखेंगे, एक आदमी लिखे दे रहे हैं। सो यहां अप्लाई कर दो यहां पर, तो क्या हो जाएगा, one upon two integral one upon under root one plus t square d t. तो वन अपान टू, ए यहां पर क्या है वन, एक्स यहां पर क्या है टी, तो क्या हो जाएगा log t plus under root one plus t square, t का मान रख दो, तो one upon two log t बोले तो two x plus under root four x square plus one plus c, वो चाहे one plus four x square लिखो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये इंटीग्रल आपका सेकंड क्वेश्चन हुआ। मतलब ये आपको स्टैंडर्ड फार्मूला पहले से मालूम होना चाहिए। हमको ये दिख रहा था कि one upon under root plus के केस में a square plus x square का फॉर्मूला होता है और एक्स की जगह टू एक्स का स्क्वायर लिखा है, इसलिए मैं टू एक्स को टी माना। ऐसा नहीं फार्मूला नहीं मालूम होगा और आप मान लो एज्यूम कर लोगे, नहीं। इसके बाद नोट करिए इसको, थ्री एक्स का क्वेश्चन, ये फॉर्मूले याद रखिए, बार बार फॉर्मूला अप्लाई नहीं करेंगे हम, मतलब अप्लाई करेंगे लिखेंगे नहीं। थर्ड क्वेश्चन देखिए, थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, थर्ड कह रहा है I is equal to integral one upon under root two minus x का होल स्क्वायर प्लस वन। फार्मूला देखने से कुछ लग रहा है? जी लग रहा है। ये वेरिएबल है, x का फंक्शन है, ये एक्स स्क्वायर होना चाहिए, x की जगह टू माइनस एक्स है तो इसी को t मान लेते हैं। Let two minus x is equal to t, तो differentiation minus d x is equal to d t, तो जहां डी एक्स है वहां लिखेंगे माइनस डी टी, रख दो। So I is equal to माइनस बाहर कर दो, d t under root t square plus one, चाहे टी स्क्वायर प्लस वन को हो चाहे वन प्लस टी स्क्वायर को, अभी फॉर्मूला हम अप्लाई कर चुके हैं। माइनस ये हो जाएगा लॉग टी, ये मॉड होता है, under root t square plus one plus c, t का मान रख दो तो माइनस लॉग टी बोले तो two minus x plus under root two minus x का whole square plus one plus c. तो ये आंसर यहीं पे आप रोक सकते हैं, या ये जो माइनस है ना, ये माइनस पहले ये नोट कर लीजिएगा, माइनस कहाँ जाएगा, माइनस इस लॉग के ऊपर अगर यहां से हटेगा तो यहां लग जाएगा और ये पूरी चीज पलट जाएगी। तो हम इसका आंसर ये भी ले सकते हैं, log one upon two minus x plus under root two minus x का होल स्क्वायर प्लस वन, ये भी लिख सकते हैं और ये भी लिख सकते हैं, दोनों आंसर सही है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर थर्ड हो गया, नोट करिए। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, अब आप समझो कि फोर्थ छोटा होगा क्योंकि इसी में बता रहे हैं, नहीं ऐसा नहीं, बड़ा भी हो सकता है, तो यहां अप्लाई करेंगे। I is equal to integral one upon under root twenty nine minus twenty five का स्क्वायर। अब पहले तो इसको देख के बताइए स्टैंडर्ड फार्मूला क्या दिख रहा है। ये वेरिएबल है, x का जो फंक्शन होता है ना जिसके रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करते हैं उसको वेरिएबल मानते हैं। ये वेरिएबल है जो कि नेगेटिव है और ये कांस्टेंट है, तो a square minus x square का फॉर्मूला होता है। लेकिन यहां पर x नहीं है, यहां पर फाइव एक्स का स्क्वायर है। तो दो तरीके मेरे पास है। एक तरीका यह है कि इसको एक्स स्क्वायर को अकेला कर दो, ट्वेंटी फाइव कॉमन ले लो। कॉमन लेने में दिक्कत ये होगी यहां नाइन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो ऐसा करते हैं ना, ये अगर x का स्क्वायर नहीं है तो किसका स्क्वायर है, ये थ्री का स्क्वायर है, ये फाइव एक्स का स्क्वायर है। हम काहे को कॉमन लें, कॉमन लेने के बाद में भी एलसीएम लेना पड़ेगा। तो फाइव एक्स को टी मान लो, let five x is equal to t, five d x is equal to d t, चूंकि केवल डी एक्स है तो d x is equal to d t upon five. रखो जरा वैल्यू, देखो क्या आती है। स्टैंडर्ड फार्मूले मालूम होने चाहिए, अगर वो नहीं मालूम तो फिर दिक्कत है, ठीक है। टफ नहीं है इंटीग्रल, लेकिन हाँ थोड़ा सा तो कॉम्प्लिकेटेड है ही है। So I is equal to ऊपर हो गया डी टी अपान फाइव, नीचे हो गया under root three square minus t square. तो ये क्या आया, one upon under root a square minus x square. ये हम पढ़ चुके हैं sine inverse t upon three plus c, t का मान रख दो तो one by five sine inverse t बोले तो फाइव एक्स अपान थ्री। यहाँ मॉड ना लगा देना, बिना मॉड भी काम चलेगा क्योंकि ये निगेटिव वैल्यू हो सकती है, लॉग निगेटिव अनडिफाइंड है इसलिए वहां मॉड लगाना जरूरी हो जाता है। This is fourth question number, note कर लिया। अब आते हैं फिफ्थ क्वेश्चन नंबर में।
फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है? फिफ्थ कह रहा है I is equal to integral three x upon three x upon one plus two x to power four. देखने से क्या लग रहा है? तो आप कहेंगे देखने से यह लग रहा है कि थोड़ी देर आप ड्रामेबाजी करोगे और बाद में सॉल्व कर दोगे, ऐसा तो मुझे मालूम है। अगर ये ऊपर x ना होता तो one upon one plus x square लिखा हुआ है। किस चीज का स्क्वायर लिखा है ये? ये रूट टू, चूंकि कांस्टेंट को किसी चीज का स्क्वायर लिख सकते हो, कांस्टेंट ऐसा नहीं कि वो परफेक्ट स्क्वायर ही होना चाहिए। अगर 19 है तो रूट नाइनटीन का स्क्वायर लिख देंगे, तो ये रूट टू एक्स स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकते हैं। यानी ऊपर हम चाहें तो कुछ भी मतलब नहीं है, ये रूट टू एक्स स्क्वायर का स्क्वायर है। तो हमको फार्मूला दिख रहा है one upon one plus x square का, जिसका इंटीग्रल होता है टेन इनवर्स एक्स। तो इसको टी मानिए, क्योंकि ये एक्स नहीं लिखा हुआ है, तो रूट टू एक्स स्क्वायर को टी मानेंगे। अब आप कहेंगे साहब रूट टू तो ऊपर है नहीं, कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि कांस्टेंट अपनी जगह बना लेता है, वो इनटू में लिखा रहेगा। तो जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एक्स स्क्वायर का two x d x is equal to d t, तो जहां डी एक्स है वहां लिखेंगे d t upon two under root two x, रख दो उठा करके। So I is equal to, ऊपर थ्री एक्स को छेड़ेंगे नहीं, नीचे वन प्लस टी स्क्वायर है, ये हो जाएगा d t upon two under root two x. ये एक्स एक्स कट गया। अब जो कांस्टेंट है three upon two root two बाहर कर दो, और इसका हो जाएगा tan inverse t plus c, t का मान रख दो तो three upon two under root two tan inverse t बोले तो टी बोले तो root two x square plus c. तो ये आपका फिफ्थ क्वेश्चन नंबर हो गया। जरा सिक्स देखिए, नोट कर लिया, नोट कर लिया मतलब समझ के नोट कर लिया, एक तो होता उतार लिया, उसको कहते हैं उतार लिया। सिक्स क्वेश्चन क्या कह रहा है? सिक्स कह रहा है I is equal to integral x square upon one minus x to power six d x. ये एक्स क्यूब का स्क्वायर है और एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन थ्री एक्स स्क्वायर होता है जो कि दिया हुआ है, यानी कि इसको हम लिख दें एक्स स्क्वायर डी एक्स और नीचे लिख दें एक्स क्यूब का होल स्क्वायर।
जब एक्स क्यूब को टी मानेंगे तो x square d x उसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट है। मान लीजिए let x cube is equal to t, तो three x square d x is equal to d t. चूंकि मेरे पास केवल एक्स स्क्वायर डी एक्स है, थ्री नहीं है, तो थ्री को उधर शिफ्ट कर दो, तो जहां पर एक्स स्क्वायर डी एक्स है वहां पर डी टी बाई थ्री लिखेंगे, रख दो उठाए यहाँ value. So I is equal to ऊपर हो गया डी टी बाई थ्री, नीचे हो गया वन माइनस टी स्क्वायर, तो वन बाई थ्री अलग हो गया, d t by one minus t square. Formula कौन सा अप्लाई करेंगे, अभी हम बता चुके हैं, integral one upon a square minus x square d x, one upon two a log a plus x upon a minus x, और ए यहां पर वन है, तो ये हो जाएगा आपका वन अपान थ्री अलग, वन अपान टू ए बोले तो one log one plus t upon one minus t, यही है ना फॉर्मूला, एक बार देख लीजिए जरा, हाँ ठीक है, मॉड प्लस सी, टी का मान रख दो, तो ये वन बाई सिक्स बाहर हो गया, log one plus t, t बोले तो x cube upon one minus x cube plus c. तो इस प्रकार से क्वेश्चन हम लगाएंगे, ठीक है। जरा सेवेंथ क्वेश्चन देखिए, seventh question, I is equal to integral x minus one upon root x square x minus one upon root x square minus one d x. थोड़ा दिमाग लगाइए तब हम बात करें। देखिए अगर ये x ना होता, केवल वन होता, तो हम one upon root x square minus a square का फॉर्मूला लगा देते, ठीक है। अगर वन ना होता केवल एक्स होता तो हम पूरे को टी मान लेते, इसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट है। अब करेंगे क्या, तो ऐसा करते हैं इसको अलग अलग कर देते हैं, इसको अलग कर दे dx और माइनस वन को अलग कर दे, क्योंकि आप कह रहे हैं भाई ये ना होता, x ना होता तो इंटीग्रल हो जाएगा, तो वन ने कहा ठीक है हम अलग हुए जा रहे हैं, x कह रहा वन ना होता तो इंटीग्रल हो जाता है, तो वन कह रहा हम अलग हुए जा रहे हैं, तो वन ने कहा मैं अलग हो जाता हूं क्योंकि मैं अलग रहूंगा तो इंटीग्रल हो जाएगा, और x ने कहा हम अलग हो जाएंगे इंटीग्रल हो जाएगा। इसको t यहां मान लीजिए, लेट या तो I one I to मान के अलग इंटीग्रेट कर दो, एक्स स्क्वायर माइनस वन को टी मान लीजिए इस वाले केस में, तो two x d x is equal to d t, तो जहां पर एक्स डी एक्स है वहां हो जाएगा हाफ डी टी, ये इंटीग्रल डायरेक्ट हो जाएगा। So I is equal to ये half d t upon root t आएगा ना, तो इसको t to power minus half d t अलग कर दें और माइनस इसका इंटीग्रल हमारे पास होता है one upon under root x square minus a square का इंटीग्रल बता चुके हैं log x plus under root x square minus a square. तो ये हो जाएगा आपका लॉग एक्स बोले तो टी प्लस टी क्या है बोले एक्स ही बोले, कुछ एज्यूम तो किया नहीं, under root x square minus one plus c. बस इसको इंटीग्रेट कर दो। इसमें क्या लगेगा, t to power minus half plus one upon minus half plus one और माइनस ये तो रहेगा ही आपका log mod under root x plus under root x square minus one plus c. ये देखिए हाफ आएगा, इसको कैंसिल कर देगा तो ये रूट टी बचेगा, तो ये हो जाएगा root t plus minus log x plus under root x square minus one plus c. यहाँ टी का मान रख दो तो अंडर रूट टी की वैल्यू क्या होगी, x square minus one minus log mod x plus root x square minus one plus c. तो इस प्रकार से इसको इंटीग्रेट करेंगे। ठीक है, जरा एट्थ क्वेश्चन देखिए। एट्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, मतलब पहले देखना पड़ेगा कि फार्मूला कौन सा अप्लाई हो रहा है। उस फार्मूले में x की जगह कुछ और है तो उसको क्या करें कि वो हट जाए। देखिए एट्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, I is equal to integral x and x square upon x power six plus eight power six under root. देखो साफ साफ दिख रहा है कि ये x, देखिए कांस्टेंट से कोई मतलब नहीं, कांस्टेंट अपना स्क्वायर बन जाएगा। ये x क्यूब का स्क्वायर लिखा जा सकता है और x क्यूब को t माना जा सकता है। इसको a क्यूब का स्क्वायर ले सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो एक ही तरह ही ट्रीट किया जाएगा। तो x क्यूब को t मान सकते हैं, तो आएगा three x square d x is equal to d t. तो जहां पर एक्स स्क्वायर डी एक्स है वहां डी टी बाई थ्री लिख सकते हैं, रख दो यहां पर। So I is equal to ऊपर हो गया डी टी बाई थ्री, नीचे हो गया under root t square plus a cube का स्क्वायर, तो वन बाई थ्री बाहर हो गया और ये one upon x square plus a square का फॉर्मूला लगा दो। क्या होता है फॉर्मूला, लॉग एक्स बोले तो t, t plus under root x square and t square plus a square eight power six plus c, t का मान रख दो तो one upon three log t बोले तो एक्स क्यूब, तो x cube plus under root x power six plus eight power six plus c. तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन हम लगाएंगे। इसके अब देखिए नाइन्थ क्वेश्चन क्या है। नाइन्थ क्वेश्चन कह रहा है कि I is equal to integral sec square x sec square x upon under root tan square x plus four. देखिए साफ साफ दिख रहा है कि अगर मैं tan x को t मान लेता हूं तो उसका डिफरेंशिएशन ऊपर प्रेजेंट है भयंकर रूप से sec square x, ठीक है, मान लीजिए तो let tan x is equal to t, तो ये क्या हो जाएगा sec square x dx is equal to dt, रख दो। So I is equal to ऊपर हो गया dt, नीचे हो गया under root t square plus four बोले तो टू स्क्वायर, दिख रहा हो formula one upon root x square plus a square क्या होता है लॉग एक्स, एक्स मतलब t plus under root x square plus a square, t का मान रख दो प्लस सी, तो आएगा लॉग टी बोले तो tan x plus under root tan square x plus four plus c. तो इस प्रकार से ये नाइन्थ क्वेश्चन हम लगा सकते हैं, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन देखिए, अब टेंथ ऑनवर्ड्स के मेथड्स थोड़ा सा चेंज हो जाएंगे, ठीक है, जरा ध्यान से समझिएगा। अगर आपको कोई एक्सप्रेशन इस प्रकार से दिखे a x square plus b x plus c, root के अंदर हो ना हो चलेगा, तो इसको हम परफेक्ट स्क्वायर में चेंज करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो परफेक्ट स्क्वायर में कैसे चेंज करते हैं ये छोटे क्लासेस में पढ़ चुके हैं, डायरेक्ट हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, उसी में हम बताएंगे आपको। Tenth, I is equal to integral one upon x square under root x square plus two x plus two. देखो सबसे पहला तो काम यह है कि x, देखिए अगर one upon a x square plus b x plus c हो तो सबसे पहला काम आप ये करिए कि एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को, गुणांक को वन कर दीजिए। कैसे करेंगे, यहां से ए कॉमन ले लीजिएगा, अंदर क्या बचेगा x square plus b upon a x plus c upon a. इसके बाद इन दोनों स्टेप को देखिए, एक्स स्क्वायर का टर्म और एक्स का टर्म, जो एक्स का गुणांक है कोफिशिएंट है बी अपान ए, उसको आधा कर दीजिए तो बी अपान टू ए हो जाएगा। तो ये x plus b upon two a का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, ठीक है। अब जब इसका होल स्क्वायर खोलेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा, ये आएगा और एक b square upon four a square आएगा। इतना ही आपको यहां माइनस करना पड़ेगा।
अपान टू ए और b square upon four a, b square upon four a square minus करना पड़ेगा और माइनस प्लस सी अपान ए लिखा हुआ है। इसको हम बता नहीं रहे, डायरेक्ट यहाँ देखिए आप। देखिए सबसे पहले क्या करेंगे आप, एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को वन कर दीजिए, लिखा हुआ है, करने की जरूरत नहीं पड़ी। अब एक्स स्क्वायर और टू एक्स का टर्म देखिए, ये किस चीज का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, एक्स के कोफिशिएंट को आधा कर दीजिए तो वन हो गया, तो ये एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर लिखा हुआ है। जब इसको खोलेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा, प्लस टू एक्स आएगा, प्लस वन भी आएगा, जो कि यहां पर इतने में नहीं लिखा हुआ है। तो उस प्लस वन को करने के लिए हमको बैलेंस करने के लिए माइनस वन करना पड़ेगा और प्लस टू पहले से लिखा हुआ है, ये तरीका होता है, ठीक है। वही मैं यहां बता रहा हूं, लेकिन यहां डायरेक्ट आप अप्लाई करिए तो ये क्या हो जाएगा, under root x plus one का whole square plus one, one बोले तो वन का स्क्वायर, दिख रहा है log one upon under root x square plus a square, formula apply कर दीजिए। लॉग एक्स बोले तो x plus one plus under root x square बोले तो एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस वन। अब आप कहेंगे आपने एक्स प्लस वन को क्यों नहीं टी माना। देखिए हमारे पास इंटीग्रल में एक, अ, हमको सुविधा दी गई है कि अगर x की जगह ए एक्स प्लस बी हो तो उसको x मान सकते हो, कहीं कहीं पर, कहीं कहीं पे एज्यूम कर लो। अब कैलकुलेट कर लो तो आ गया log x plus one plus under root, इसको खोलोगे तो यही आ जाएगा दोबारा x square plus two x plus two plus c, चाहे यहीं पे छोड़ दो, छोड़ सकते हैं आप। तो ये टेंथ क्वेश्चन है। हमने क्या कहा, one upon a x square plus b x plus c, root के अंदर हो बाहर हो कहीं भी हो, ये मेथड होता है परफेक्ट स्क्वायर बनाने का, ठीक है। जरा एलेवेंथ क्वेश्चन देखिए, एलेवेंथ क्वेश्चन देखिए, I is equal to integral one upon under root इसमें नहीं है, nine x square, nine x square plus six x plus five. अब इसमें आपको पकड़ में आ जाएगा। हमने सबसे पहले क्या कहा, सबसे पहले हमने कहा एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को वन कर दीजिए, ठीक है, हमने नाइन कॉमन ले लिया, तो यहां क्या बचा, x square plus six upon nine x plus five upon nine. इस नाइन को बाहर ले जाओ, इसका कोई फिलहाल काम नहीं है। देखिए थोड़ा ये कैलकुलेट हो सकता है तो थोड़ा सा कैलकुलेट कर लो। ये थ्री से कट जाएगा तो two upon three x plus five by nine. हमने क्या कहा, एक्स के कोफिशिएंट को आधा कर दो, टू अपान थ्री है ना, तो टू अपान थ्री को जब आधा करेंगे तो वन अपान थ्री बचेगा। तो ये साइन सही देखोगे प्लस लिखा हुआ है, तो ये एक्चुअली में x plus one upon three का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, बस पकड़ में आ गया। अब जब इसको खोलेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा, जब टू ए बी करोगे तो टू अपान थ्री एक्स आएगा और प्लस वन अपान नाइन आएगा, जो कि यहां नहीं दिया है। तो इस प्लस वन अपान नाइन को बैलेंस करने के लिए माइनस वन अपान नाइन करना पड़ेगा। अब ये जब खोलेंगे तो एक्चुअली ये दो स्टेप लिखे हुए हैं और ये प्लस फाइव अपान नाइन पहले से लिखा हुआ है dx। देखिए one upon nine integral one upon ये x plus one upon three का होल स्क्वायर, ये फोर अपान नाइन है, इसको प्लस टू अपान थ्री का होल स्क्वायर ले सकते हैं dx। अब ये आपका x square plus a square लिखा हुआ है, रूट के अंदर नहीं है, ध्यान रखिएगा। X square plus a square one upon a tan inverse x upon a, तो वन अपान ए बोले तो, तो one upon two upon three, tan inverse x बोले तो x plus one upon three upon a बोले तो टू अपान थ्री। अब इसको कैलकुलेट कर लो, प्लस सी, तो ये थ्री ऊपर जाएगा तो three upon nine into two, tan inverse यहाँ थ्री एलसीएम ले लो तो three x plus one upon two, three cut जाएगा, प्लस सी, थ्री थ्री जार nine, one upon six tan inverse three x plus one upon two plus c. इस प्रकार से इसको हम अप्लाई करेंगे। ये परफेक्ट स्क्वायर में बदलने का तरीका होता है, पूर्ण वर्ग में बदलने का तरीका होता है। जरा ट्वेल्थ क्वेश्चन देखिए, बार बार परफेक्ट स्क्वायर आएगा, ये मेथड्स बहुत जगह यूज होंगे, इसलिए परफेक्ट स्क्वायर में चेंज करने को आप सीख लीजिएगा। देखिए बारहवां क्वेश्चन देखिए, I is equal to integral one upon और रूट के अंदर है आपका seven minus six x minus x square. जरा देखिए one upon a x square plus b x plus c, तरीका क्या बताया गया, सबसे पहले एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को वन कर दीजिए तो माइनस कॉमन लेंगे। अब प्रॉब्लम है ये माइनस रूट के बाहर नहीं जा सकता, ठीक है, तो ये बन जाएगा x square plus six x minus seven. जरा इसको पकड़िएगा, माइनस बाहर लिखा ना दो, रूट के बाहर नहीं निकालेंगे, इस ब्रैकेट के बाहर लिखा ना दो, जरा समझिएगा। हमने क्या अभी कहा, x के कोफिशिएंट को आधा कर दीजिए, प्लस का सिक्स है ना, इसको आधा कर दो, प्लस का थ्री है, यानी ये x प्लस थ्री का होल स्क्वायर लिखा हुआ है। इसको खोलेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा, प्लस सिक्स एक्स आएगा, प्लस का नाइन आएगा यहां पर, जो कि यहां नहीं है, तो हमको माइनस का नाइन करना पड़ेगा इसको बैलेंस करने के लिए। तो जब इसको खोलेंगे तो एक्चुअली ये, ये लिखा हुआ है और माइनस का सेवन पहले से लिखा हुआ है। अब इस माइनस को अंदर ले जाओ, तो ये नौ सात सोलह हो गया, माइनस जाएगा तो सोलह माइनस का हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, और x प्लस थ्री का होल स्क्वायर माइनस का हो जाएगा। दिख रहा होगा आपका, ये लिखा हुआ है आपका integral one upon under root four square minus x plus three का whole square, one upon x square minus a square sine inverse x upon a. तो ये लिखा हुआ है sine inverse x plus three upon four plus. इस प्रकार से ये ट्वेल्व क्वेश्चन हो गए। Next next video, thank you.